तो क्या हमें ठारावर यूगिंदर और रजेद लाग और पूरी सुपर्स्टार के बीच में कंट्रोवर्सी देखने को मिल सकती हैं और अमित भाई यानी देशी के में बहुत ही ज्यादा कुस्त जहां इस चीज को लेकर और भी बहुत सारे इंप्टेंट अपडेट है यूटूब कम्यूटी को लेकर तो वीडियो को एंड दर दिखते रहना तो दूस्तो अगर आप मेरी चानल पर पहले बार विजिट की हो तो चानल को जरूसर सब्क्राइब कर देना तो कर दो यार दो सिकेंट भी नहीं लगीगा बाके दोस्तो चलिए जलते हैं वीडियो की तरह तो दोस्तो फर्स्ट अपडेट रहे थगेश और दाइक जरूसर राइडर से एक बार पोक और ट्रोल किया तो दो दिन पहरेज ने थगेश की चानल से एक वीडियो आउट होती है जीस पर थगेश बहुत सारे लफटी की बारे में बात करती हैं इसी के बीच में The 207 Rider की Boxing Match के बारे में बात करते हैं तो थगेश ने क्या बोल आपने वीडियो में तो देखिए तो भाई एक बात और सुन ले UK अगर पीछे अट गया तो तू अपने माबाब की अगर हम अट गे तो हम नहीं है समझा करो daily vlogger है daily judd बोलना होता है बट UK भाई ने बार-बार मुनावर को पोक किया and then मुनावर ने reply किया diss track के थ्रू जो मुनावर भाई रैप तो बढ़िया है बढ़िया लिखा है गोस्ट राइटर ने इतना ही नहीं अर्मान मलिक ने भी reply दिया तो बाई एक मच्छर है बहुत जादा हुआ में बढ़ रहा है एक दो गुसे दिवार में मार मूर के अपने आपको बॉक्सर समझने लग गया बाई तो पहले यह सुन लो फिर इसका वैम भी खतम गरते है इस ओपन तो एवर्यवन वोक्सिंग चालेंज ओपन तो एनिवन बहुत सारे इंफ्लेंजेश हैं भाई तेरा चैलेंज ना में लेता हुआ ठीक है अगर किसी में दम है फाइट करने का वी विल फाइट वन वी वर्सेज वन फेट यूके तियार है तो भाई आर्याना लंब बहुत दम होगा है तेरा दम भी लिकाड़ देंगे चिंता ना करें वी गोट बॉक्सर अर्मान मलिक बिफोर जीटी एशिक्स नहीं वो पहला प्यार वाला अर्मान मलिक नहीं दो प्यार वाला अर्मान मलिक लेकिन मैं मानू जो इस पूरे फाइट में अर्मान भाई को ही एडवांटेज है उनके कॉर्णर में एक एक्ट्रा सपोर्टर होगी ऐसे देगे तो मुनावर के इसमें तो तीन-चार होगी ठीक है कोई नी फाइनली एक-दो महीने बाद चीन-चार गाड़िया लेके उनको ठुकवाने के बाद UK भाई ने करारा रिप्लाई दिया तो मैं घर पहुची गया था तो आंसर देना तो बनते हैं तो तिंग इस गाईज आप लोगों के चालेंज दिया था बेसिकली नीराज गोयाद भाई ने इंडिया में बॉक्सिंग प्रमोट करने के लिए UK भाई से कोलाब किया जो हाल चड़ रहे हैं देखके लग रहा है प्रमोट नहीं डिमोट हो रहा है बॉक्सिंग तो दोस्तो योकिज दोरे से वर चरीए तो फीर सब बात कर दियेते हैं तो तो दोस्तो क्या देखक दोरे से वर राइडर का करेर अभी खत्रे में आ है जब से वो Big Boss के घर से बाहर हुए हैं तब से उनकी वीव बहुत कम हो चुके हैं पहले की मुकाबले तो अभी की डेट में The Equisitoris Never Rider को कोई सभी यूटूबर जोगा पोक और ट्रोल करते रहते हैं ये एक समय पे काफी पॉपुलर एंड लोगों के पसंदीदा व्लॉगर हुआ करते थे बट अभी देखोगे तो इस रेप्यूटेशन इस टोटली डेस्ट्रोइट कमिंस खोलोगे तो लोग इनको जोकर बुलाते हैं हर दिन कोई ना कोई इनको रोस्ट करता है इन्स्टरग्राम खोलोगे तो रील्स पे भी लोग इनको ट्रोल कर रहे हैं और इवन सलमान खान ने खुद भी UK07 Rider और उनके पापा एक साथ राइड में गए थे अकॉर्डिंग तो हिम उनके पापा के कुछ प्रब्लम्स के लिए वो धीरे धीरे चला रहे थे और उनको उनके पापा के पीछे ही धीरे धीरे चलाना पर रहा था आमिर माजीद को राइड जल्दी कंप्लीट करनी थी तो वो आगे चले गए और वो उफेंड हो गए उसके बाद अब इसके कुछ दिनों बादी आमिर माजीद ने एक डिस्ट्रैक लाउंच किया था एगेंस्ट UK07 Rider और उसके बाद UK07 made a video जहां पर वो emotional हो गए और बताया कि कैसे उनके girlfriend पर वो लोग racist remarks थो करे थे और फिर UK07 की जो girlfriend थी उस टाइम पर साविया राइड वो भी एक वीडियो बनाती है एकस्प्लेन करते हुए अपना साइड एंड देन UK07 को सपोर्ट करते हुए एलविश यादव, समडाद भाई एंड लक्षय चौदरी ने भी वडियो बनाए तो इससे रिलेटेट उन्होंने अपने रिल्स पर क्या बोले देखिये बस हुआ नहीं बहुत हो रहा है अभी बस मेरा ना भी पाराच चड़ रहा है अभी मैं नहीं सहन करने आ लो और नहीं सहन करने आ लो बाकी दोस्तों आप सब लोग इस गाने को सुने हो कि नहीं कॉमेड बाक्षिन जरूर बता देना तो दोस्तों चलिए चलते हैं नेस्ट अपडेट की तरफ तो दोस्तों नेस्ट अपडेट है आरोई खुराना सरी लेटे तो प्लेग्राउंड सीजन 3 की वाइल्द कार्ट की बात कर लो अलविश की बात कर लो और भी बाकी जो जजेसे सबसे बैस्ट कॉन लग आपको मुझे सबी अच्छे लगी कोई तो एक होगा ना यह ठीक है वहाँ पर एक मॉटल करते हैं वह बहुत बहुत इनोसिंट थे बहुत प्यारे थे वह मुझे बहुत अच्छे अच्छे लगी कि वह लोग इतने बड़े लेबल पर जाकर भी इतने ज्यादा डाउन टूर्थ हैं तो इसलिए वह लोग भी मुझे अच्छे लगी तो दोस्तों चलिए चलते निस्ट अपडेट के दरा तो निस्ट अपडेट है अमीद भाई यानि देशी गेमर से रिले करने लगते हैं तो यह सब को देखकर अमीद भाई बहुत ही ज्यादा कुछ्छा हो जाते हैं तो वह क्लीप आप लोग देखिए जितनी बार आपके पापा को पूछे वह बता देंगे जितनी बार आपके पापा ने बोला होगा उतना ही बार ठीक है इसने कमेंट कितना ग समवन जिसका वह जानता भी नहीं है रिगार्डिंग्स लाइक सम्थिंग जो एकदम बहुती नीज घटिया लोग होते इस पर करें कमेंट कर रहा है वह इसे लोग हम लोगन गई चबूइस गंटिका मैंने बैं दिया है उसको लगता हो कूल बन गया हो एकदम मतलब किसी क गोर्ण के च्वा सब्सक्राइब सरह जांड़ सब्सक्राइब कि इस चलते हैं नेसा अबडेट के तरहिता हो जोगिंद और रजगतर इकना की सब्सक्राइब पहले रजेत दलान अपने व्लोग विडियाब थारा भाई योगिंदर को पूक किया और गाली भी दी तो सबसे पहले आप उनके छोटी स्क्लिप देखिए उस अब जैसे तुम्हारे थारा भाई पंचर जोगिंदर ने ये पंचर तो लगा दिये तो फिर इसके बाद थारा के सेड में खड़ा होगे और मेरा नाम लेता है और उपर से मेरे को गाली देता है मैं उस भाई को एक बात बोलना चाहता हूँ तू किसी को भी गाली दे मेरे को फरक नहीं पड़ता पर आज के बाद थारा भाई जोगिंदर को बड़े सो समझ के गाली देना समझ गया अब जानता है जोग इंदर को नहीं? बच्चों को ड्राना जो ए गोमते हैं जोग इंदर के साथ मत बना गलती से भी, समझ गया? यह अपना सिस्टम किसी और को जाके दिखा जोहिंदर चलता फिरता सिस्टम है डैड लिफ्ट मारने जे बोड़ी बिल्डर नहीं बन जाते बुद्धिवियों नहीं चीए जो तेरे पास नहीं है ओकात में काम डाउन ब्रादर तो इसके बाद पुलिस सुपरिस्टार इस कंप्रोवर्सी में सामीर हो जाता है और थारा भाई योगिंदर को सपोर्ट करता है तो पुलिस सुपरिस्टार अपने वीडियो में क्या बोला आप लोग खुद ही देखिए अब दिखेगी पावार और सिस्टम मेरे पास पावर सिस्टम और पैसे की नहीं पब्लिक की है थारा भाई चोगिंदर अपना भाई है बेटा आप आया है तू असली शिकंजे में आप तु अपनी उल्टी गिंती करना शुरू कर दे आप तुझे पता लगेगा कि इस सिस्टम किसका चलता है और पावर किसकी चलती है सोचकर बोली हो तो बाकी दोस्तों क्या लगत है हमें यह कंट्रोवर्सी लंबा देखने उनको मिल सकती है लेकिन अभी तक रजय दला और शेयर जरूर सिकर देना तो मिलता हुने इस्ट वीडियो में तक तक रिगुड़ू बाएं देखिया थैंस पॉर वाचिंग अपना ख्यार रतना